Hello students, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले हैं class 9 का Chapter 4 का नया topic, that is electronic configuration and valency. So हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था अबाउट एलिमेंट्स और एलिमेंट्स के 1 टू 20 क्या लिखे थे हमने, एटॉमिक नंबर लिखे थे, राइट। एक बार रिवाइज कर लेते हैं हम। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि जो एलिमेंट्स होते हैं वो जिनको हम फर्दर ब्रेक डाउन नहीं कर सकते, उनके एग्जाम्पल लिए थे जैसे कि आयरन होता है, लोहा तोड़ेंगे तो तोड़ कर क्या रहेगा, लोहा ही रहेगा। लेकिन अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड को तोड़ने की कोशिश करते हैं तो एक तरफ निकलती है कार्बन और एक तरफ निकलती है ऑक्सीजन। तो कार्बन डाइऑक्साइड को हम एलिमेंट नहीं बोलेंगे, वो होगा आपका कंपाउंड, जिसकी डिटेल स्टडी हमने करी थी सेकेंड चैप्टर में। कार्बन अकेला एक एलिमेंट है, ऑक्सीजन अकेला एक एलिमेंट है। क्यों? क्योंकि अगर हम कार्बन को तोड़ते हैं तो रहेगा तो कार्बन ही, ऑक्सीजन को तोड़ेंगे रहेगा तो वो ऑक्सीजन ही, राइट। तो उसके बाद हमने एलिमेंट्स के टाइप्स पढ़े थे, कुछ मेटल्स, कुछ नॉन मेटल्स और कुछ मेटलॉइड्स, जिनकी डिटेल स्टडी हम ऑलरेडी कर चुके हैं। इस चैप्टर में हमने मेन फोकस किसके ऊपर करना है, एलिमेंट्स के एटॉमिक नंबर पे, उनके एटॉमिक मासेस पर, electronic configuration एंड valency पे। तो सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि एटॉमिक नंबर क्या होते हैं। एक एलिमेंट के अंदर जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स यानी कि पॉजिटिव चार्ज जितना उसके अंदर होता है उसे हम उसका एटॉमिक नंबर बोलते हैं। तो हमने किए हैं 1 टू 20, राइट। तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे atomic masses, electronic configuration and valency. तो मैं इसको अलग से एक बार लिख लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पर लिख लिया है, सबसे पहले 1 टू 10 डिस्कस करेंगे, फिर 11 टू 20 डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैंने लिखे हैं एटॉमिक नंबर, जिनके यानी कि जिसके अंदर जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स प्रेजेंट होते हैं। एक बार रिवाइज हो जाएगा आपका। Number of protons present in the nucleus of an atom is called its atomic number, right. तो यहाँ पर मैंने एलिमेंट नेम लिख दिए हैं, यहाँ सिंबल लिख दिए हैं, यहाँ मैं एटॉमिक मास लिख देती हूँ एक बार। एटॉमिक मास क्या होता है? एटॉमिक मास होता है जितने उसके अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स प्लस जितने नंबर ऑफ उसके अंदर न्यूट्रॉन्स होते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, उसका एटॉमिक मास बोलते हैं। अ, पेपर में 99% आप लोगों को एटॉमिक मास गिवन होता है, तो इसलिए मैं यहाँ पर एक बार लिख देती हूँ। आप लोगों को लर्न क्या करना है, आप लोगों को लर्न करना है एटॉमिक नंबर। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे पूछती हूँ सेवन्थ पे कौन सा पड़ा हुआ है, सेवन्थ एटॉमिक नंबर किसका है, आप बताएंगे नाइट्रोजन का, उसका सिंबल क्या है, एन है। एटॉमिक मास आपके ऊपर डिपेंड है, ऑप्शनल है, आपने लर्न करना है, आप लर्न करके रख सकते हैं, नहीं तो पेपर में 99% आपको गिवन होता है। तो मैं एक बार एटॉमिक मासेस लिख देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एटॉमिक मासेस लिख दिए हैं 1 टू 10 के। हाइड्रोजन का होता है 1, हीलियम 4, लिथियम 7, बेरिलियम nine, boron eleven, carbon twelve, nitrogen fourteen, oxygen sixteen, fluorine nineteen, neon twenty. Similarly eleven to से लेकर ट्वेंटी तक भी लिख दिए हैं मैंने। सोडियम का होता है twenty three atomic mass, magnesium twenty four, aluminium twenty seven, silicon twenty eight, phosphorus thirty one, sulphur thirty two, chlorine thirty five point five, argon forty, potassium thirty nine and calcium forty. सबसे पहले ये जो चीज़ है क्लोरीन थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, आप लोगों को बहुत अजीब लग रहा होगा, पॉइंट फाइव, यस ये पॉइंट फाइव हम एक्यूरेट लेते हैं और ये क्यों लेते हैं ये आप लोगों को इस चैप्टर के बिल्कुल एंड में पता चलेगा। एंड टॉपिक जब हम आइसोटॉप्स और आइसोबार्स करेंगे तब आपको पता चलेगा हम इसको थर्टी फाइव पॉइंट फाइव क्यों लेते हैं। फर्दर एटॉमिक मास के ऊपर क्वेश्चन कैसे आ सकता है ये मैं आप लोगों को एक बार लिख कर दिखा देती हूँ। तो आपके पास क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, find the number of protons, neutrons and electrons in neon. सबसे पहले आप लोगों को याद हो तो हमने रिप्रेजेंटेशन कैसे करी थी। सबसे पहले बीच में आता है सिंबल, नीचे हम लिखते हैं उसका एटॉमिक नंबर और ऊपर क्या होता है एटॉमिक मास, यानी कि नियॉन का एटॉमिक नंबर है टेन। हमें निकालें number of protons, neutrons and electron. सबसे पहले अगर हम बात करें, हमें पता होता है नम, number of protons equals to किसके होता है, एटॉमिक नंबर के इक्वल होता है। तो यानी कि नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने आ गए, एटॉमिक नंबर कितना है टेन, हमने ये निकाल लिया। ऑल्सो अब देखिए number of protons is always equal to number of electrons भी होते हैं, क्योंकि जितना पॉजिटिव चार्ज होता है उतना ही नेगेटिव होता है। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी कितने निकल आए, टेन निकल आए जितने प्रोटॉन्स थे। अब क्या चाहिए, न्यूट्रॉन्स। हमें पता है कि number of protons plus number of neutrons is always equal to atomic mass. तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने दिए हुए हैं, टेन। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स आपको निकालने हैं। एटॉमिक मास कितना दिया हुआ है नियॉन का, ट्वेंटी। तो N equals to ten twenty plus का इधर आके माइनस का, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने आ गए, टेन आ गए। सिमिलरली अगर हम सोडियम की बात करते हैं, इसके लिए भी क्या होगा, सबसे पहले number of protons equals to atomic number. तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, इसका एटॉमिक नंबर कितना है, eleven. Also number of protons is equal to number of electrons, वो कितना हो जाएगा, सिमिलरली इलेवन। अब क्या चाहिए, atomic mass, sorry number of neutrons चाहिए, तो क्या लिखेंगे, number of protons plus number of neutrons equals to atomic mass. Protons कितने आए, इलेवन, न्यूट्रॉन्स हमें चाहिए, एटॉमिक मास कितना है इसका, सोडियम का, दैट इज ट्वेंटी थ्री। इसको इसमें से माइनस कर देंगे, प्लस का इधर आके माइनस, ये हो गया आप लोगों का कितना, ट्वेल्व। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने आ गए सोडियम में, ट्वेल्व। तो इस तरीके का आपके पास क्वेश्चन आ सकता है। सो, ये था आप लोगों का, it's all about atomic mass, कि एटॉमिक मास के ऊपर क्वेश्चन कैसा आएगा। और नेक्स्ट आती है आपके पास electronic configuration. अब हम बात करते हैं electronic configuration की, which is a very important topic, let us discuss. तो electronic configuration का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स की डिस्ट्रीब्यूशन।
कि हम इलेक्ट्रॉन्स को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं Atom के अंदर। तो हमें इतना ज़रूर पता है Atom के बिल्कुल सेंटर में क्या प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस होता है। और इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पे होते हैं, ऑर्बिट में होते हैं। ऑर्बिट मतलब कि Shells में होते हैं। तो न्यूक्लियस के बाहर पहली शेल के शेल, दूसरी शेल एल, फिर M shell and last one is N shell, right. यही हमने पढ़ा है। दिस इज के शेल, ठीक है। तो के एल एम एन ये Shells हमने पढ़ी हुई हैं, राइट। इसको डिस्ट्रीब्यूट करने का हमारे पास एक फॉर्मूला होता है। क्या होता है, two N square. Two N square where N is the number of shell, यानी कि उसके डेजिग्नेशन, जैसे कि के जो है वो फर्स्ट नंबर पे है, बिल्कुल पास है न्यूक्लियस के, एल सेकेंड नंबर पे है, थर्ड नंबर पे एम, फोर्थ नंबर पे एन। तो हम अगर हम के शेल की बात करते हैं, के शेल कितने इलेक्ट्रॉन्स होल्ड करके रख सकता है, वो होगा टू एन स्क्वायर। के की डेजिग्नेशन है वन, तो हम एन की जगह पर पुट कर देंगे वन, तो ये आ सकता है टू। के शेल कितने होल्ड कर सकती है इलेक्ट्रॉन्स, सिर्फ टू। आगे अगर एल शेल की बात करते हैं, two N square two, N, N कितना है एल का, टू है, तो टू मल्टीप्लाई टू टू ज़ा फोर, यानी कि एल शेल कितने होल्ड करके रख सकती है, एट। सिमिलरली एम शेल की अगर हम बात करते हैं, अगेन टू एन स्क्वायर टू, अब एन की जगह पर क्या पुट कर देंगे, थ्री, तो two multiply nine is eighteen electrons hold करके रख सकती है एम शेल। आगे लास्ट एन शेल की अगर हम बात करते हैं तो टू एन स्क्वायर टू, फोर का square two multiply sixteen that is thirty two electrons hold करके रख सकती है कौन सी शेल, एन शेल। तो ये होती है इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन। तो यहाँ हम क्या करने वाले हैं, इसके कुछ रूल्स पढ़ते हैं। सबसे पहले रूल क्या होता है कि हम सबसे पहले जो होती है ना के शेल को फिल करते हैं। के शेल फिल करने के बाद फिर हम आते हैं एल शेल पर। एल शेल फिल जब हो जाती है फिर हम आगे आते हैं और फिर हम आगे आते हैं, यानी कि जब तक पिछली शेल नहीं फिल होगी तब तक हम अगली शेल पर नहीं आएंगे, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, उसके बाद हम शुरू करते हैं electronic configuration करना। एग्जाम्पल अगर मैं लूँ सबसे पहले, मान लीजिए मैंने एग्जाम्पल ले लिया किसका, मैग्नीशियम का, ठीक है। तो मैग्नीशियम जो है, अगर आप लोगों को याद हो, अभी तक आपने याद कर लिया हो, तो मैग्नीशियम का सिंबल क्या होता है, Mg होता है। इसका एटॉमिक नंबर क्या होता है, ट्वेल्व होता है। याद से हम electronic configuration किसकी करते हैं, एटॉमिक नंबर की करते हैं। क्यों? क्योंकि atomic number equal to number of protons and number of protons equal to number of electrons. और हमने किसको डिस्ट्रीब्यूट करना है, इलेक्ट्रॉन्स को तो डिस्ट्रीब्यूट करना है, राइट। ओके, तो हम इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं किसकी, एटॉमिक नंबर की। तो अब हमने ट्वेल्व को ना हमने इस शेल के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो सबसे पहला वो किस शेल में जाएगा, वो जाएगा के शेल में, यानी कि बारह लोग हैं, ठीक है। पहले वो गए के वाले रूम के अंदर, ठीक है। अब उस रूम के अंदर, उस रूम, वो रूम बहुत छोटा है, उस रूम की कितनी कैपेसिटी है, वो सिर्फ दो लोग वहाँ पर रह सकते हैं।
कोई बात नहीं, सबसे पहले दो लोग रह गए के शेल के अंदर, के रूम के अंदर, ठीक है। अब दो तो चले गए, कितने बच गए इसके पास, दस बच गए। दस जो हैं वो अगले रूम में जाएंगे, ठीक है। अब के रूम के, के रूम के अंदर तो चले गए, अब वो जाएंगे एल रूम के अंदर, ठीक है। एल रूम के अंदर कितने लोग रह सकते हैं, वो कितना बड़ा है, वो आठ लोग उसके अंदर रह सकते हैं। कोई बात नहीं, एल रूम के अंदर चले गए आठ लोग, पहले चले गए दो लोग, बच गए दस। अब दस में से आठ चले गए एल के अंदर, कितने बच गए इसके पास, दो बच गए। अब दो जो होंगे वो कहाँ जाएंगे, वो अगली में चले जाएंगे, उसके अंदर आठ अठारह रह सकते हैं, तो यहाँ कितने चले जाएंगे, दो अगले में चले जाएंगे, राइट। ये थी आप लोगों की electronic configuration, यानी कि पहला के शेल फिल होगी, फिर एल शेल फिल होगी, फिर एम और फिर एन की बारी आएगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं electronic configuration करना। तो सबसे पहले हम electronic configuration करने वाले हैं किसकी, हाइड्रोजन की, ठीक है। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर है वन, यानी कि कितने लोग हैं, एक ही है, ठीक है। वो किस में जाएगा, सबसे पहले के में जाएगा। के की कितनी कैपेसिटी होती है, टू की कैपेसिटी होती है, राइट। मैं यहाँ लिख भी देती हूँ एक बार, ये टू होल्ड करके रख सकता है, ये एट, ये एटीन और ये थर्टी टू होल्ड करके रख सकता है। तो इसकी कैपेसिटी टू की है, इसके पास एक है, तो ये पहला ही रूम में चला जाएगा, कोई बात नहीं, चले गए। तो नेक्स्ट बात करते हैं हीलियम की। हीलियम के पास कितने हैं, दो हैं, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, राइट। तो सबसे पहले किसके पास जाएगा, के शेल के पास। के शेल में कितने रह सकते हैं, दो ही रह सकते हैं, तो दोनों के दोनों के शेल में ही रह जाएंगे, ठीक है। आगे चलते हैं लिथियम। लिथियम के पास तीन है, ठीक है, तीन लोग हैं और तीन लोगों को हमने डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो वो सबसे पहले जाएंगे के रूम के अंदर। के रूम में रह सकते हैं सिर्फ दो लोग, तो वो दो लोग चले गए के के अंदर। कितने बच गए, एक बच गया, एक चला जाएगा किसके अंदर, एल के अंदर, राइट। सिमिलरली बेरिलियम की अगर हम बात करें तो चार लोग हैं, चार लोग हैं। सबसे पहले के रूम फिल होगा, के रूम के अंदर चले गए दो, कितने बच गए, दो, वो चले जाएंगे एल के अंदर। सिमिलरली बोरोन, बोरोन के पास पाँच हैं, तो पाँच सबसे पहले किस रूम में जाएंगे। अब आप लोग ये मत सोचना कि मैं क्या कर रही हूँ, के को ही फिल करी जा रही हूँ। देखिए हर एक इलेक्ट्रॉन, हर एक एलिमेंट के लिए अलग एटम है और हर एटम की अलग के शेल, अलग एल, अलग एम और अलग एन शेल है। समझ रहे हैं? आप लोगों को ये लग रहा होगा कि मैं टू के अंदर ही फिल कर करी जा रही हूँ, करी जा रही हूँ और ये के की है ही टू कैपेसिटी है, ये चीज़ नहीं है। हर एक एलिमेंट के लिए अलग अलग Shells हैं। वही बात हो गई ना, nucleus, L, K, L, M, N, L shell, ये हाइड्रोजन के लिए अलग है, हीलियम के लिए अलग, लिथियम के लिए, हर एक एलिमेंट के लिए अलग है, राइट। तो इसीलिए सबसे पहले हम के में जाते हैं, उस एटम की के शेल में जाते हैं। तो यहाँ अगर मैं बोरोन की बात कर रही हूँ तो हम बोरोन के एटम की के शेल में जा रहे हैं, राइट। तो बोरोन के पास कितने हैं, पाँच। पाँच में से दो चले गए किसके अंदर, के के अंदर। कितने बच गए, तीन, तीन चले जाएंगे एल के अंदर। ये कब तक जाते रहेंगे, जब तक उसके एट नहीं कंप्लीट हो जाते, राइट।
तो नेक्स्ट कार्बन, कार्बन 6 है तो पहले 2 चले गए फिर 4 आ गए। नाइट्रोजन 7 है तो पहले 2 चले गए, जो बच गए 5 वो अगले में चले गए। फिर ऑक्सीजन पहले, अ, टोटल 8 है, पहले 2 चले गए, कितने बच गए 6, 6 चले गए एल के अंदर। फ्लोरीन तो 2 जो बच गए वो चले गए किसके अंदर, एल के अंदर। नियॉन 2 चले गए के के अंदर, बच गए 8, 8 के 8 चले गए किसके अंदर, एल के अंदर। अब हम करेंगे नेक्स्ट कॉन्फ़िगरेशन। तो नेक्स्ट में आता है अब आपके पास सोडियम। सोडियम के पास है 11, तो 11 में से पहले 2 चले गए किसके पास, के शेल में। मैं इसकी दोबारा लिख देती हूँ, 2, 8, 18 एंड 32 इलेक्ट्रॉन्स इनके अंदर आ सकते हैं। तो पहले चले गए वो के शेल के अंदर, कितने बच गए उसके पास 9, 9 में से 8 चले गए किसके अंदर, एल शेल के अंदर। एक बच गया, एक कहाँ चले जाएगा, एम शेल के अंदर, राइट। मैग्नीशियम 12, 12 में से 2 चले गए के में, दस बज के दस में से 8 चले गए एल के अंदर, कितने बज के 2, 2 चले गए एम के अंदर, राइट। आगे चलते हैं, एल्यूमिनियम 13 है तो 2 के में, 8 एल में, 3 जो बच के वो एम में। Silicon 2 8 4, phosphorus 2 8 5, sulphur again 16, 16 है तो 2 के में, 8 एल में, जो बच के 6, 6 के 6 एम में। क्लोरीन 17 है तो 2 8 7। सिमिलरली आर्गन, आर्गन के पास 18 है तो पहले 2 में जाएंगे, फिर <clears throat> 8, टोटल 10 हो गए, कितने बच गए 8 बच गए, 8 के 8 कहाँ चले जाएंगे, एम में चले जाएंगे। नेक्स्ट अब यहाँ पर ध्यान से देखेंगे हम, यहाँ पर ध्यान से देखेंगे क्या कि पोटेशियम के पास 19 है, ठीक है, तो 19 में से 2 चले गए के में, कितने बच गए 17, उसमें से 8 चले गए एल में, कितने बच गए 9। अब आप यहाँ सोचोगे कि यहाँ आना चाहिए 9, है ना, क्यों, क्योंकि एम की जो कैपेसिटी है वो कितने की है, 18 की कैपेसिटी है, तो वो 9 10 11 अप टू 18 तक फिल हो सकता है, राइट। जबकि हम इस कॉन्फ़िगरेशन की बजाय हम लिखते हैं 2 8, इसको फिर से हम लिख देते हैं 8 और 1 में। सिमिलरली हम कैल्शियम के साथ भी ऐसे करते हैं, 20 है तो हम 2 8 10 लिखने की बजाय हम इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या लिखते हैं, 2 8 8 2। अब आप सोचोगे कि यहाँ भाई यहाँ पर तो 2 की कैपेसिटी थी तो हमने 2 फिल कर दिए, ए एल की 8 की कैपेसिटी तो 8 फिल कर दिए, लेकिन एम की 18 की कैपेसिटी तो हम 18 तक क्यों नहीं जा रहे, हम फिर से हम 8 8 8 क्यों कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि जो इनकी कैपेसिटी होती है वो सिर्फ ऑक्टेट कंप्लीट करने की होती है, यानी कि ऑक्टेट मतलब कि 8 ही इलेक्ट्रॉन्स एक शेल के अंदर आ सकते हैं, राइट। इसकी डिटेल स्टडी जो होगी ना वो आप लोग प्लस वन प्लस टू में पढ़ेंगे जब आप इसकी और electronic configuration समझेंगे।
राइट। अ, तो यहाँ पर आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि ये जो Shells होती हैं ये सिर्फ आठ आठ इलेक्ट्रॉन्स ही अपने अंदर क्या करके रख सकती हैं, होल्ड करके रख सकती हैं। डिटेल स्टडी के लिए आप लोग इसको प्लस वन प्लस टू में अच्छे से पढ़ेंगे, राइट। ओके, अब चलते हैं valency की तरफ। ये तो हो गई आप लोगों की electronic configuration. Let us discuss about valency. तो अब valency क्या होता है? Valency का मतलब होता है combining capacity of an atom. एक Atom कैसे कंबाइन करता है? तो कंबाइन कैसे करेगा? या तो वो इलेक्ट्रॉन देता है या इलेक्ट्रॉन लेता है, ठीक है। यही तभी हम किसी चीज़ को कंबाइन कर सकते हैं जब हम किसी से या तो लें या किसी चीज़ से लें, राइट। तो यहाँ पर क्या होगी valency? जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर हम बात करती हूँ, सबसे पहले यहाँ पर हमने मैग्नीशियम का एग्जाम्पल लिया हुआ था, तो मैग्नीशियम का ही एग्जाम्पल लेकर हम valency सॉल्व करेंगे। Valency सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें आनी चाहिए electronic configuration. Electronic configuration आने से पहले हमें आना चाहिए उसका एटॉमिक नंबर। तो I hope अभी तक आप लोगों ने एटॉमिक नंबर लर्न कर लिए होंगे, राइट। तो यहाँ पर जैसे मैग्नीशियम है, ठीक है, तो मैग्नीशियम जो है इसका एटॉमिक नंबर हो गया ट्वेल्व। Electronic configuration क्या करी थी हमने इसकी, टू एट टू, राइट। तो अब हमने इसकी electronic configuration की हेल्प से हमें निकालनी है इसकी valency. सो, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि आउटर मोस्ट में इसके कितने इलेक्ट्रॉन्स पड़े हुए हैं। इसके आउटर मोस्ट में इलेक्ट्रॉन्स पड़े हुए हैं दो, ठीक है। इस आउटर मोस्ट शेल को हम वैलेंस शेल भी बोलते हैं, ओके। क्यों? क्योंकि यहीं से हम क्या निकाल पाते हैं, valency निकाल पाते हैं। और हर एक Atom चाहता है उसकी आउटर मोस्ट शेल या तो कंप्लीटली फिल्ड हो या कंप्लीटली एम्प्टी हो, बिल्कुल खाली हो या बिल्कुल भरी हो, ऐसी आधी अधूरी कोई नहीं छोड़ना चाहता इसको, ठीक है। तो यहाँ देखें तो इसके अंदर आठ चाहिए हमें, ठीक है। वैसे तो मैंने अभी आपको बताया कि एम के लिए एटीन होता है, लेकिन हम क्या करते हैं, सिर्फ हम ऑक्टेट फिल करते हैं। ऑक्टेट का मतलब होता है एट, एट एट को हम फिल करते हैं, इसको हम ऑक्टेट रूल भी बोलते हैं, राइट। तो हमें इसको फिल करना है एट तक। तो अब आप लोग मुझे बताइए, अगर इसको आठ फिल करने हैं, दो इसके पास है, छः इसको और चाहिए, तो छः किसी से इलेक्ट्रॉन्स लेना इजी है या दो किसी को डोनेट करना इजी है? ऑब्वियसली दो किसी को देना इजी है, राइट। तो यानी कि यहाँ पर मैं ना दो चीज़ें यूज़ करूँगी। जब हम इलेक्ट्रॉन्स दे रहे होंगे ना, डोनेट कर रहे होंगे, तो हम लगाएंगे पॉजिटिव का साइन। अगर हम किसी से बोरो कर रहे होंगे या ले रहे होंगे तो उसे हम बोलेंगे नेगेटिव साइन। ये कैसे याद रहेगा? डोनेट करना अच्छा काम करना यानी कि पॉजिटिव वर्क, बोरो करना उधार ले रहे हैं, उधार ले रहे हैं तो हम गलत काम कर रहे हैं, नेगेटिव वर्क कर रहे हैं, राइट। चलिए अब यहाँ पर देखिए छः इलेक्ट्रॉन चाहिए ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए अकॉर्डिंग टू ऑक्टेट रूल, लेकिन दो इलेक्ट्रॉन है इसके पास, तो दो देना ईजी है या छः लेना? दो देना इजी है, तो यानी कि डोनेट करेगा ये, कितने डोनेट करेगा? दो, और डोनेट करने के लिए कौन सा साइन लगता है? प्लस का, तो प्लस टू हो जाएगी इसकी valency. सिमिलरली अगर हम बात करते हैं, एक और बात कर लेते हैं, जैसे फ्लोरीन की बात करते हैं।
तो फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है 9। electronic configuration अगर हम करें, के शेल में जाएगा 2, कितने बच गए 7, 7 जाएंगे किसके अंदर, एल शेल के अंदर, ठीक है। अब इसकी valency हमें निकालनी है। इसकी valency के लिए अब इसको कितने चाहिए इलेक्ट्रॉन्स अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, एक, है ना, या तो कम्प्लीटली फिल्ड हो या कम्प्लीटली एम्प्टी हो। फिल होने के लिए इसको चाहिए 7, और, आ, या इसको अगर कम्प्लीटली एम्प्टी होना तो 7 देने पड़ेंगे। तो एक किसी से लेना इजी है या 7 किसी को देना इजी है? एक लेना इजी है, तो बोरो करेगा वो एक, एक लेने के लिए कौन सा साइन लग जाएगा, माइनस का साइन लग जाएगा। और कितने ले रहा है, एक ले रहा है अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, तो माइनस वन हो जाएगी इसकी क्या, valency. तो आई होप आपको valency समझ में आ गई होगी। तो चलिए बैक टू द टेबल, सभी एलिमेंट्स की अब हम करेंगे valency. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हाइड्रोजन की बात। हाइड्रोजन के पास है 1, के शेल में आ सकते हैं 2, है ना, तो इसको अपनी आधी अधूरी तो नहीं छोड़नी शेल, राइट। तो या तो वो क्या करे, एक ले ले किसी से ताकि उसके 2 कंप्लीट हो जाए, या एक दे दे ताकि वो बिल्कुल ही एम्प्टी हो जाए, ठीक है। तो वो एक ले भी सकता है और एक दे भी सकता है। तो लेने के लिए माइनस वन, देने के लिए प्लस वन। तो हाइड्रोजन की valency माइनस वन भी होती है और प्लस वन भी होती है। वेरी इंटरेस्टिंग। ओके, आगे चलते हैं। हीलियम, हीलियम के पास 2 है, उसकी शेल ऑलरेडी फिल्ड है, कंप्लीट है, 2 शेल उसकी कंप्लीट है, ना किसी से लेना ना किसी को देना, तो valency हो गई इसकी 0। आगे लिथियम, लिथियम के है 2 शेल, के शेल तो इसकी कंप्लीट है। अगर हम एल शेल की हम बात करते हैं, एल शेल में आ सकते हैं 8 इलेक्ट्रॉन्स, इसके पास है 1, ठीक है। तो इसको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए 7 चाहिए। 7 लेना इजी है या एक किसी को देना इजी है? एक देना इजी है। तो देने के लिए क्या लगता है, डोनेट कर रहे हैं, प्लस का साइन, कितने डोनेट कर रहे हैं, 1 डोनेट कर रहे हैं, तो प्लस वन valency हो गई। बेरिलियम, आ, इसका डबलेट कंप्लीट है, 2 वाली शेल कंप्लीट है, ऑक्टेट कंप्लीट करना है, 8 चाहिए, 2 है, 6 लेना या 2 देना? ऑब्वियसली 2 देना ज़्यादा ईजी है 6 बजाय के लेने के, तो 2 देना यानी कि डोनेट करेंगे तो प्लस कितने देंगे, 2। सिमिलरली इसको ऑक्टेट अपना कंप्लीट करना है, 5 चाहिए इसको और 3 दे भी सकता है, तो 5 लेना या 3 देना, ऑब्वियसली 3 इलेक्ट्रॉन देना ज़्यादा ईजी है, तो देने के लिए plus three, right. Next 4, carbon की अगर हम बात करें, वेरी इंटरेस्टिंग, 10th, अ, क्लास में आपके पास इस कार्बन के ऊपर पूरा एक चैप्टर भी है, ये बहुत इंटरेस्टिंग एलिमेंट है। तो कैसे इंटरेस्टिंग है, तो देखिए इसको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना है, 4 चाहिए इसको, तो 4 दे भी तो सकता है, है ना, 4 इलेक्ट्रॉन ले सकता है तो 4 इलेक्ट्रॉन दे भी सकता है। तो सिमिलरली इसकी electronic configuration हो गई प्लस फोर माइनस फोर, यानी कि इसके पास दोनों पॉसिबिलिटी है, 4 चाहे ले ले चाहे चाहे 4 दे दे, राइट। आगे चलते हैं, फाइव, अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना है, तीन चाहिए इसको और तीन अब लेना इजी है या पाँच देना इजी है? तीन लेना ज़्यादा इजी है, ले रहे हैं, बोरो कर रहे हैं, उधार ले रहे हैं, तो कितने ले रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं, नेगेटिव, और कितने ले रहे हैं, तीन, तो आ जाएंगे माइनस थ्री। सिमिलरली ऑक्सीजन, इसके, अ, डबलेट कंप्लीट है, सिक्स ऑक्टेट चाहिए कंप्लीट करने के लिए, यानी कि दो और चाहिए इसको, तो छः दे देगा इलेक्ट्रॉन या दो लेगा, ऑब्वियसली दो लेगा, वो ज़्यादा इजी है, तो लेगा, बोरो करेगा तो माइनस टू, राइट, दो लेगा ना तो इसलिए माइनस टू। सिमिलरली सेवन, एक और चाहिए ना सिर्फ इसको, सात दे देने की बजाय एक लेना प्रेफर करेगा, तो वो क्या करेगा, ये माइनस, क्योंकि बोरो कर रहा है और कितने कर रहा है, एक, तो माइनस वन। अब यहाँ देखिए नियॉन की बात, डबलेट कंप्लीट, ऑक्टेट भी कंप्लीट, आठ के आठ कंप्लीट है, ना लेना ना देना, तो Valency जीरो। सिमिलरली आगे चलते हैं, आगे हम सोडियम की बात करें तो टू एट वन। अब यहाँ पर देखिए इसका भी हमने ना ऑक्टेट ही कंप्लीट करना है, अकॉर्डिंग टू ऑक्टेट रूल हम क्या करते हैं, एट एट कंप्लीट करते हैं, राइट, ओके। सो टू एट वन, अब अगेन इसको भी अपने आठ कंप्लीट करने हैं, ठीक है, आठ कंप्लीट करने के लिए सात चाहिए, तो सात इलेक्ट्रॉन लेगा या एक देगा, क्यों, क्योंकि इसका डबलेट कंप्लीट है, के शेल कंप्लीट है, एल शेल भी कंप्लीट है, हम सिर्फ आउटर मोस्ट देखते हैं, तो वो वन इलेक्ट्रॉन देना ज़्यादा प्रेफर करेगा बजाय के साथ लेने के, तो देगा तो पॉजिटिव कितने देगा, वन। सिमिलरली टू, छः और चाहिए इसको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, छः लेना इजी है या दो देना इजी है, दो देना तो प्लस का टू। सिमिलरली पाँच लेगा या तीन देगा, तीन देगा, वो ज़्यादा इजी है, तो प्लस थ्री। सिमिलरली फोर आ गया, फोर की बात करें तो चार ले भी सकता है, चार दे भी सकता है, तो plus four minus four, right. Five की बात करें, ऑक्टेट कंप्लीट करना है, तीन लेना इजी है या पाँच देना इजी है, तीन लेना, उधार ले रहा है नेगेटिव, कितने उधार ले रहा है, तीन, तो यानी कि माइनस थ्री। सिमिलरली सिक्स, छः दे देगा इलेक्ट्रॉन या दो लेगा, दो लेगा, उधार लेगा दो, तो माइनस टू Valency. सेवन, अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए इसको आ, कितने चाहिए, एक और चाहिए, तो एक उधार लेगा तो माइनस वन। अब इसका ऑक्टेट क्या हो चुका है, कंप्लीट, तो यानी कि ना लेना ना देना, तो जीरो। आगे फिर से वन, फिर से अकॉर्डिंग टू ऑक्टेट रूल इसको आठ आठ ही कंप्लीट करने हैं अपने, तो आठ कंप्लीट करने के लिए सात इलेक्ट्रॉन लेगा या एक दे देगा, एक इलेक्ट्रॉन दे देगा, वो ज़्यादा इजी है, तो देने के लिए प्लस, और कितने देगा, वन, तो प्लस वन। सिमिलरली टू, आठ इलेक्ट्रॉन पूरे कंप्लीट करने के लिए छः चाहिए, तो छः लेना इजी है या दो देना इजी है, दो देना इजी है, तो प्लस टू। तो ये थी इनकी कंप्लीट Valency. ऑल्सो, uh, मैंने लास्ट वीडियोस में कुछ ऑब्जर्व करा है, बच्चे पूछ रहे थे कि, uh, कुछ एक्स्ट्रा है, राइट, कुछ एक्स्ट्रा क्या है, ध्यान से सुनिए। जिन एलिमेंट्स की Valency ज़ीरो होती है उनको हम बोलते हैं नोबल गैसेस।
नोबल गैसेस बोला जाता है इनको। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही कम रिएक्टिव होती हैं, या फिर कह सकते हैं लो रिएक्टिव या बिल्कुल भी रिएक्टिव नहीं होती हैं। ठीक है, रिएक्टिव का मतलब क्या होता है कि वो किसी के साथ कैसे रिएक्ट करती है, कैसे किसी के साथ कंबाइन करती हैं। और यहाँ आप देख सकते होगे उनकी valency ही ज़ीरो है। Valency का मतलब क्या होता है? कंबाइनिंग कैपेसिटी। किसी के साथ ना इलेक्ट्रॉन वो शेयर करती हैं, ना किसी को देती हैं, ना इलेक्ट्रॉन किसी से लेती हैं। तो क्या कुछ किसी के साथ कंबाइन करेंगी? किसी के साथ कंबाइन नहीं करती हैं तो किसी के साथ रिएक्ट नहीं करती हैं। रिएक्ट नहीं करती हैं तो उनकी जिन, जिन एलिमेंट्स की valency ज़ीरो होती है उन्हें हम बोलते हैं नोबल गैसेस। और टेंथ के लिए एक एक्स्ट्रा नॉलेज आपको बता देती हूँ, जिन एलिमेंट्स की valency माइनस वन होती है, जैसे कि आपने फ्लोरीन देखा, क्लोरीन देखा, जिनकी valency माइनस वन होती है उन गैसेस को हम बोलते हैं हेलोजन्स। अभी के लिए नाम बहुत है, बाकी इसकी डिटेल स्टडी हम करेंगे टेंथ के अंदर, right. So thank you, that's all for this video. Next video में हम कवर करेंगे इस चैप्टर का last topic, that is isotopes and isobars, और उस वीडियो में आप लोगों को ये एक्सेप्शनल केस भी पढ़ने को मिलेगा। Why 35.5, very interesting topic. Thank you.